पाजबास अगठन में होगा बनलाव बूपेन चोधरी की अतक्षिता में इसी अमावास पर नई टीम को लेकर हुई चर्चा छेत्रिय जात्य संतुलन पर भी मंधन तीस साल बाद यूपी बोर्ण ने रचाय तेहास दस्वी और बारहमी की परिक्षा में नहीं आउट हुए पेपर अंठावन लाग चात्रों ने दी परिक्षा विदेशी भक्तों ने खेली फूलों की होली वंद्राबन में रूस यूकरेन समेत 32 देशों से शंधालू पहुँचे डीजे पर किया राद इसी सोधिया केस पर नौव विपक्षी ने इताओं की पीम को चुट्री कहा गिरफतारी ने दिखाए कि हम लोग तत्र से ताना शाही में बदल गए गरीब देशों की कौन्फरेंस में शामिल होंगे पाकिस्तानी पेम आज से कतर में 46 लिस्ट डिवलब्ट कंट्रीज की कौन्फरेंस में यून ने इसे कईरिया दे देता है नवशकार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ ननेनी आदव वक्त हो चुका है उत्रपदेश की बड़ी खबरों कारू करते हैं खबर क्योर विधान सभा अधक्ष ने सर्वसम्मती से सदन को अदालत के रूप में परिवर्तित करते हुए कारेवाई शुरू की और संसदिये कारेमंत्री सुरेश खन्ना के प्रस्ताव को सर्वसम्मती से स्विक्रित होने के बाद सजा की घोशडा की सपाविधाय किरफान सोलंकी कोड परिसर से मुस्कुरा करने के लिए और शायराना अंदाज दिखाते वे बोला की तुफानों से डर कर नौका कभी पार नहीं होती संगर्स करने वालों की कभी हार नहीं होती आपको बदा दे कि भारी सुरक्षा भी कारपुर्पूर से इर्फान सोलंकी को महराज गंचेल के लिए रवाना होती केंद्री रेल मेंट्रे अश्मनी बैश्रो एक दिवसी दोरे पर बिजणोर पहुँचे इस दोरान रेल मंत्री ने कहा कि मोधी सरकार ने रेलवे विभाग में उत्रपदेश को सरवाधिक बजट दिया है इसके पीछे मकसद उत्रपदेश के रेलवे स्टेशनों का नक्षा बदल कर उसकी अलग पहचान बनाना है BSNL की अच्छी सुवधाओं का लाभ एक साल के भीतर उपभुकताओं को मिलेगा UPA सरकार ने BSNL की सुवधाएं ठप कर दी थी विशेश मुद्दे उठाए एक मुद्दा था फाटक का भाई फाटक पे तो जगे जगे पे ऐसी परिस्तितिया है कि आधे-ाधे किलोमिटर लंबी लाईने लग जाती है और अपने यहां तो पश्चिमी उतर प्रदेश में तो गन्य की खेती होती है बड़ा वसा ट्रैक्टर और उसके पीछे उसकी बड़ी सी ट्रॉली जोटे अगर अंडर पास बने तो इससे काम नहीं होता तो इस सारे प्रवासों का जितना निचोड था लेके गया मैं माने प्रदान मंत्री जी के पास और रया में होली एवं शब बारात कोले कर तिवहार कोले का जिलाधिकारी के निर्देश पर शहर में मिठाईयों की दुकानों पर छापे मारी की गई चापिमानी के खबर से दुकानदारों में खलबली मच गई और कई दुकानदार अपनी अपनी दुकान से रफू चक्कर हो गए सदर एस्ट्रियम मनोज कुमार सिंग और शहर कोतवाल रवी कुमार श्रिवास्ताओं के अलावा खाद सुरक्षा अदिनियम के टीम रही वहां पर मौजूद और आपको बता दे कि इसके अलावा विभाग की टीम ने सुबाश चोराहे पर इस्थिद मुली स्वीट हार्ट पर चापा मारा गुरुद चेला स्वीट हाऊस रमाकाँ स्वीट हाउस रितेश स्वीट हाउस के समित 4 दूकानों के सेम्पल भरे गें इसमें कई अनुयमता पाई गई इसके उपरांद उन्होंने टीम के साथ आने जगा पर छापे मारी कारेवाई भी की वहीं वहां के अधिकारियों ने कारेवाई का आश्वासन देते हुए दुखानदारों को कहा गी यदि इस प्रकार की शिकायत सामने आती है तो उनके खिलाफ कारेवाई अमल मेलाई जाएगी अधिक के साथ और इस्पेक्टर को पाई नामपाराई के साथ देखा गया और दो सराभी की दुखानों के भी रेंडम रूप से उसको चेकिंग की गई और साथ में हम दोगों ने और कोटवाल रहया ने हम लोगों ने दो गाहों में जरुलिया में और भीखा कुड़ु में सरकार के निर्दिया सब्सकेंद विधुना के अंतरगत मात्र एवं शीशु अस्पताल में चिकसा अधिक्षक सधार्थ वर्मा के कोशल नेतित्व में पहली बार सामुदाइक स्वास्केंद पर सफलता पुर्वक ऑपरेशन के द्वारा बच्चे का जन्म कराए गया मुख चिकसा अधिकारी डॉक्टर अर्चना श्रिवास्तों ने कहा कि चिकसिकों की टीम द्वारा सफलता पुर्वक ऑपरेशन कर रहे बच्चों को जन्म दिया गया है वही इस मौके पर डॉक्टर अश्वनी यादो हेमलता जोती अमित कुमार सतीश कुमार आदी स्वास कर्मी वहाँ पर मौझूद रहे यूपी के बुलंद शहर के पहासू थानाशेत्र में नगला जगत गाओ में छह वर्ष के मासूम की बंबे से गिर कर मौथ हो गई मिली जानकारी के अनुसार सुरजीत कुमार बच्चों के साथ शानिबार शाम चार बजे घर से खेलने के लिए निकला था बच्चे के माता पिता मजूरी करने के लिए गय थे मासूम शिवा बंबे की तरफ खेलते खेलते चला गया जहाँ पर खेलते समय बंबे में उसका पैर फिसल गया और गिर कर मौथ हो गई जिसकी सूशना पुलिस को दी गई थी जहाँ पर ग्रामिड और पुलिस ने पूरे छेत्र में खोजबीन की लेकिन वो नहीं मिला रविवार सुबा आठ बजे मासूम बच्चे का शब जटावला गाव के निकट बंबे में तैरता हुआ मिला अचानक होई बच्चे की मौ से परिशनों में हडकम मच गया वहीं परिवार के लोगों का रो रो कर बुरा हाल है खबर गाजिया बास से हज़ाँ थाने चौकी में लोगों से पुलिस का उत्पिडन कम नहीं हो रहा है ताजा मामला अब मोदी नगर से सामने आया है यहां निवारी रोड चौकी पर युवक आकाश को पुलिस ने बेल्ट वा पट्टे से बिरहमी से पीट दिया है युवक के हाथों पर सूजन है कमर पर नील पड़े हुए है आरोप है कि युवक से धाई हजार रुपे रिश्वत लेकर रात में दो बजे छोड़ा गया युवक को धमकी दी गया यदि किसी को इस बारे में बताया तमंचा या चाकू लगा कर चेल भेज देंगे घटना शनिवार रात की है वाँ ड्यूटी से लौट रहा था या रात र को जब आना तो यह भुगडा तो इसका हाथ देखा इमने चोट लगी तब इसे उठाया और मैंने पूछा कि चोट कैसे लगी है फिर मैंने अपनी कसम दि तब इसने बताया और तो मैंने अहली वेरा गरं पानी करके से दबंगों के होसले बुलंद है कानपूर में महिला दुकानदान गई वस्तू के पैसे मांगे तो दबंग महिला पर दबंगों ने देर रात घर में पत्राव किया कारसवार नशे बाजो ने जमकर उतपात किया और पुलिस के आने से पहले सभी कारसहित रफू चक्कर हो गए पुलिस में दरज कराई है अभी के लिए उत्तरपदेश की खबरों में बस इतना ही देश उन्या की तमाम खबरों के लिए देखते रही प्राइम ठीवी